आओ करें और सीखें। आओ करें और सीखें की गतिविधि पैंतीस को करती हैं। गतिविधि पैंतीस करने से पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। गतिविधि पैंतीस है, इसमें लिखा नीचे दिए गए गिनती चार्ट का उपयोग कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें हमें एक चार्ट दिया गया है जिसमें आड़ी गिनती लिखी है, तो हमें इन गिनती का उपयोग करके जो प्रश्न दिए गए हैं उनमें खाली स्थान है उनको भरना है। जैसे पहला प्रश्न है, छियासठ से ग्यारह कम कितना होगा? छियासठ से ग्यारह कम बताना है। तो हमने जो चार्ट दिया गया उसमें आप देखिएगा छियासठ, छियासठ देखेंगे, फिर छियासठ से हमें ग्यारह कम करना है। तो पहले हम छियासठ से दस कम करेंगे। छियासठ से दस कम किए तो कितने बचेंगे? छप्पन। फिर छप्पन से हम एक कम कर लेते हैं तो छप्पन से एक कम हुआ पचपन। तो छियासठ से ग्यारह कम कितने होंगे? पचपन। तो यहाँ पर हमें पचपन लिखना है। फिर अगला प्रश्न है, बासठ धन तेरह कितने होंगे? अब देखिए चार्ट में बासठ कहाँ पर है? ये है बासठ। बासठ में तेरह को जोड़ना है तो बासठ में पहले हम तीन जोड़ेंगे तो कितने होंगे? बासठ तीन पैंसठ। पैंसठ में फिर हम सीधे दस जोड़ देंगे। पैंसठ में दस जोड़ेंगे तो होंगे पचहत्तर। तो इसका उत्तर होगा पचहत्तर। इस तरह से हमें चार्ट का उपयोग करके खाली स्थानों को भरना है। फिर तीसरी संख्या है, तीसरा प्रश्न है, नवासी से तेईस कम कितना होगा? अब देखिए नवासी को, नवासी से कितने कम देखना है? तेईस कम। तो हम नवासी को देखेंगे, फिर नवासी में से हम सीधे बीस कम करेंगे। नवासी में से बीस कम कितने हुए? उनहत्तर। उनहत्तर में से फिर हमें तीन और कम करना है, तो उनहत्तर में से तीन कम करेंगे तो होंगे छियासठ। तो इसका उत्तर होगा छियासठ। फिर हम दस से चालीस ज़्यादा, अगला प्रश्न है दस से चालीस ज़्यादा कितना होगा? दस है, अब दस से हमें चालीस को जोड़ना है, दस और चालीस को जोड़ेंगे तो होगा पचास। तो इसमें लिखेंगे हम पचास। फिर पाँच प्रश्न में लिखा अट्ठाईस में नौ जोड़ने सर नौ जोड़ने से क्या आएगा? अब हमें अट्ठाईस में नौ को जोड़ना है, तो हम क्या करेंगे, पहले अट्ठाईस को दस जोड़ेंगे, अट्ठाईस में हम दस जोड़ेंगे, अट्ठाईस में दस जोड़े तो कितने हुए? अड़तीस। अड़तीस जबकि हमें जोड़ने थे नौ, तो अड़तीस में से, में से हम एक घटा देंगे, तो अड़तीस में से घटाएंगे तो कितना होगा? सैंतीस। तो यहाँ पर हम सैंतीस लिखेंगे। फिर छठवां प्रश्न है, छठवें में लिखना है नौ और चवालीस का जोड़ कितना होगा? हमें नौ और चवालीस को जोड़ना है, तो हम पहले चवालीस में दस को जोड़ते हैं, चवालीस में दस जोड़ेंगे तो कितना होगा? चौवन। चौवन में से फिर हम एक घटा देंगे, चौवन में से घटाएंगे तो होगा तिरपन। तो नौ और चवालीस का जोड़ तिरपन होगा। फिर सातवें प्रश्न में लिखना है नब्बे में से चौंतीस कम करने पर कितना होगा? अब हमें नब्बे में से चौंतीस घटाएंगे। नब्बे देखिए, नब्बे में से पहले हम कितने घटाएंगे?
नब्बे में से हमें चौंतीस घटाना है तो पहले हम तीस घटाएँगे। नब्बे में से तीस घटाएँगे तो बचेगा कितना? साठ। फिर हम साठ में से चार को घटाएँगे तो साठ में से चार घटाएँगे तो कितना बचेगा? छप्पन। तो इसका उत्तर होगा छप्पन। फिर आठवां देखना, आठवें में लिखा है चार और उससे सैंतीस ज़्यादा कितना हो जाएगा? चार और उससे सैंतीस ज़्यादा, यानी हमें चार और सैंतीस को जोड़ना है। तो सैंतीस में तीन जोड़े तो कितने हुए? चालीस। चालीस में फिर ये को जोड़ेंगे तो हो जाएगा इकतालीस। इसका उत्तर होगा इकतालीस। फिर नौवें प्रश्न में लिखा है तिरासी में से पैंतीस निकाल देने पर हमें कितना मिलेगा? अब देखिए तिरासी में से हमें निकालने हैं पैंतीस, यानी तिरासी में से हमें पैंतीस को घटाना है। तो आप तिरासी को देखें, फिर उसमें से हम तीस को घटाएँगे। तिरासी में से तीस घटाएँगे तो कितने बचेंगे? तिरासी में से तीस घटाए तो बचेंगे तिरपन। तिरासी में से तीस घटे तो कितने बचेंगे? तिरपन। फिर हमें पाँच और घटाने हैं, तिरपन में से पाँच घटाएँगे तो कितने बचेंगे? अड़तालीस। तो इसका उत्तर होगा अड़तालीस। तो ऐसे हमें चार्ट को देखना है और रिक्त स्थानों को भरना है। फिर हम गतिविधि छत्तीस को करते हैं। गतिविधि छत्तीस में भी हमें संख्याओं को घटाना है। जैसे इसमें हमें कुछ तीलियों के बंडल दिए गए हैं, उनमें से कुछ तीलियों को घटाना है। जैसे हमें पहले प्रश्न में तीलियों के कितने बंडल दिए गए हैं? तीन बंडल, और प्रत्येक बंडल में दस दस तीली हैं। तो तीन बंडल यानी तीस तीली, और फिर खुली तीली कितनी है? दो। दो खुली तीली है तो तीस दो कितने हुए? बत्तीस। फिर लिखा है बत्तीस में से सोलह तीलियाँ घटाइए। तो अब हमें कुल तीली कितनी थी? बत्तीस। बत्तीस में से हम सोलह को घटाएँगे तो बत्तीस में से सोलह घटाएँगे तो दो को मानना पड़ेगा बारह, बारह में से छः को घटाएँगे, बारह में से छः घटाएँगे कितना बचेगा? छः। फिर हम दो को बारह माना था तो अब यहाँ पर एक को दो मानेंगे, फिर तीन में से दो को घटाएँगे तो कितना बचेगा? एक, यानी बत्तीस में से सोलह घटे तो बचेगा सोलह। ऐसी हमें संख्याओं को घटाना है। फिर दूसरे प्रश्न को पढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है? दस के बंडल छः, खुली तीली पाँच में से दस के बंडल चार, खुली तीली आठ घटाइए। देखिए दस के बंडल छः यानी कितने हुए? एक बंडल है दस का तो छः बंडल हैं तो छः बंडल कितने हुए? साठ तीली, साठ तीली। और खुली तीली कितनी है? पाँच। साठ में और पाँच जोड़ेंगे तो साठ और पाँच कितनी हो जाएगी? पैंसठ। पैंसठ तीली हो गई। फिर लिखा है दस के बंडल चार और खुली तीली आठ। दस के बंडल कितने हैं? चार यानी चालीस, और खुली तीली है आठ यानी अड़तालीस। तो हमें पैंसठ में से अड़तालीस को घटाना है, तो हम इसमें पैंसठ में से अड़तालीस को घटाएंगे। पाँच को मानेंगे पंद्रह, पंद्रह में से आठ घटाएंगे, पंद्रह में से आठ घटाए कितने बचेंगे? सात। सात को यहाँ पर लिखेंगे। फिर हमें पाँच को पंद्रह माना था तो अब हम चार को मानेंगे पाँच, तो छः में से पाँच को घटाएंगे, छः में से पाँच घटाए कितना बचेगा? एक, यानी इसका उत्तर होगा सत्रह। फिर हम प्रश्न तीसरा करते हैं। तीसरे प्रश्न में क्या लिखा है उसको पढ़ते हैं।
दस के बंडल छः, प्रश्न तीसरा है, इसको अच्छे से पढ़ें। दस के बंडल छः, खुली तीली तीन, दस के बंडल छः यानी साठ, और खुली तीली कितनी है तीन, तो साठ और तीन कितने होंगे तिरसठ। फिर लिखा में से दस के बंडल तीन, दस के बंडल तीन यानी तीस, खुली तीली पाँच, खुली तीली कितनी है पाँच, तीस और पाँच जोड़ेंगे तो कितने होंगे पैंतीस। तो हमें तिरसठ में से पैंतीस को घटाना है, तो हम इसमें तिरसठ में से पैंतीस घटाएंगे। तिरसठ यानी तीन को मानना पड़ेगा हमें तेरह, तेरह में से फिर पाँच को घटाएंगे, तेरह में से पाँच घटाए कितना बचेगा आठ, तो यहाँ पर आठ लिखेंगे। फिर हम तीन को अब हम चार मानेंगे, तो छः में से चार घटाएंगे, तो छः में से चार घटाए कितने बचेंगे दो, तो इसका उत्तर होगा अट्ठाईस। ऐसा हमें तीसरा प्रश्न करना है। फिर हम चौथे प्रश्न को करते हैं। चौथे प्रश्न में हमें तीलियों के बंडल दिए गए हैं। कितनी तीलियों के बंडल? दो बंडल तीलियों के हैं और दो खुली तीली। दो बंडल यानी बीस और दो खुली तीली कितनी हुई बाईस। में से एक बंडल और चार तीली, एक बंडल यानी दस और चार तीली यानी चौदह, तो बाईस में से चौदह को घटाएंगे चौथे प्रश्न में। तो बाईस में से चौदह कैसे घटेंगे? दो हम मानने पड़ा पड़ेंगे बारह, फिर बारह में से चार को घटाएंगे, बारह में से चार घटी कितनी बचेगी आठ। फिर हम दो, एक की जगह दो लिखेंगे तो दो में से दो घटेंगे जीरो, इसका उत्तर होगा आठ। फिर पांचवा प्रश्न है, छत्तीस में से अठारह घटाएं। इसमें हमें छत्तीस में से अठारह को घटाना है, तो छत्तीस में से अठारह घटाएं, तो छः को मानेंगे सोलह, सोलह में से आठ घटाएंगे, सोलह में से आठ घटाए कितने बचेंगे आठ, तो यहाँ पर हम आठ लिखेंगे। फिर हम तीन में से अब दो को घटाएंगे, एक को मानेंगे दो, फिर तीन में से दो घटेंगे तो कितना बचेगा एक, यानी छत्तीस में से अठारह घटाएंगे तो इसका उत्तर होगा अठारह। इस तरह से हमें गतिविधि पैंतीस और छत्तीस को करना था। यदि गतिविधि समझ में आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।